दोस्तों, अगर आपका account Airtel Payment Bank के अंदर है और आपको आपके ट्रांजैक्शन डिटेल्स चेक करना है तो वो कैसे करना है ये बताने वाला हूँ। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ट्रांजैक्शन डिटेल्स चेक करने के लिए सबसे पहले आपको Airtel Thanks application open करना है जो Airtel Payment Bank के लिए है। अब जैसे ही एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएगा कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने मिल जाता है। अब यहाँ पे ट्रांजैक्शन पेज के ऊपर जाने के दो तरीके हैं। सबसे पहले या तो आप पे ऑप्शन पे जा सकते हो जहाँ पे यूपीआई रिलेटेड चीजें आपको देखने मिल जाएंगी। जब आप इस पेज के ऊपर आ जाओगे आपको नीचे जाना है। जब आप नीचे जाओगे यहाँ पे transaction history का ऑप्शन आपको मिल जाता है, उसे जो है आपको सिलेक्ट कर लेना है और नेक्स्ट पेज पे जो है आपको बेसिकली कैटेगरीज मिल जाएगी। तो ये ट्रांजैक्शन पेज है। तो ये था पहला तरीका इस पर्टिकुलर पेज पे आने के लिए। जो दूसरा तरीका है वो देख लेते हैं। दूसरे ऑप्शन के लिए आपको मैनेज ऑप्शन पे जाना है और मैनेज में आने के बाद ऊपर यहाँ पे सेविंग अकाउंट के डिटेल्स चेक करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो व्यू डिटेल्स सिलेक्ट कर लीजिए। सिलेक्ट करने के बाद Airtel Payments Bank का जो पेज है वो ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे बहुत सारी चीजें देखने मिल जाती है, लेकिन बैंकिंग सर्विसेज के नीचे आप देख सकते हो हिस्ट्री का ऑप्शन है, तो हिस्ट्री सिलेक्ट कर लीजिए और एक बार फिर से हम आ जाएंगे ट्रांजैक्शन पेज के ऊपर। अब यहाँ पे दो कैटेगरी आपको मिल जाती है, एक तो पेमेंट्स कैटेगरी है और एक है Airtel Payments Bank. अगर आपने कोई रिचार्ज किया है, कोई इलेक्ट्रिसिटी बिल भरा है, तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे पेमेंट्स में चेक कर सकते हो। तो कोई रिचार्ज और बिल आपने पे किया होगा तो रिचार्जेस एंड बिल के अंदर वो आपको देखने मिल जाएंगे। और अगर आपको सेविंग अकाउंट का ट्रांजैक्शन चेक करना है आपके Airtel Payment Bank के लिए, चाहे वो सेविंग अकाउंट हो, वॉलेट हो या फिर यूपीआई हो, तो अगर आप यूपीआई सिलेक्ट करते हो तो Airtel Payment Bank के यूपीआई थ्रू जो भी आपने ट्रांजैक्शन किए होंगे वो इस पेज पे आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे हर ट्रांजैक्शन का अमाउंट आप देख सकते हो और डेट आप चेक कर सकते हो, टाइम आप चेक कर सकते हो। अगर आप उस ट्रांजैक्शन पे टैप करोगे तो और एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाती है, जैसे कि ट्रांजैक्शन आईडी क्या है, पेमेंट मेथड कौन सा था, पेमेंट किस चीज़ से हुआ था, अकाउंट नंबर जो जिस पे आपने पेमेंट किया था वो, यहाँ बेसिक सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी। अगर आप यहाँ पे सेविंग अकाउंट एंड वॉलेट के ऊपर टैप करते हो तो जो भी पेमेंट आपने सेविंग अकाउंट से किया होगा वो दिख जाएगा। अब यहाँ पे एम पिन एंटर करने के लिए बोल रहा है तो एम पिन एंटर करेंगे और एम पिन एंटर करने के कुछ सेकंड्स में ही आपको यहाँ पे ट्रांजैक्शन भी देखने मिल जाता है। अब यहाँ पे अमाउंट आप एक बार फिर से चेक कर सकते हो, स्टेटस चेक कर सकते हो ट्रांजैक्शन का, और यहाँ पे भी आप डेट और टाइम चेक कर पाओगे। ट्रांजैक्शन पे आप टैप करते हो तो यहाँ पे एडिशनल ट्रांजैक्शन की इन्फॉर्मेशन आप चेकआउट कर पाओगे। तो बस दोस्तों यही सिंपल तरीका है जिसकी मदद से आप Airtel Payment Bank का ट्रांजैक्शन डिटेल्स चेक कर पाओगे। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। बाकी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।